सब्सक्राइब करेंगे तो क्या आप जानते हैं कि आज के टाइम पर लोग बहुत जादा फ्रस्टेटेटेटेटेटेटेटेटेसंग एक साइन किया है जिसमें कि यह लिखाया कि सैंपसंग अपने एक्सेनोस प्रोसेसर को छोड़ के स्नैपड़गन वेरियंट्स का यूज करें कि सैंपसंग के एक्सेनोस प्रोसेसर कहीं नहीं जा रहे हैं बहुत सारी कंपनीज उन्हें अडॉप्ट कर रही है तो सबसे पहला नाम आया है गूगल की तरफ से जो सैंपसंग के साथ मिलके कस्टम चिपसेट बना रही है अपने फ्यूचर पिक्सल 5 के लिए यह बह आपको 5NM टेक्नलोजी पर देखने को मिलेंगे और इसमें आपको सैंपसंग की कोई भी मंगूस को और देखने को नहीं मिलेगी जी हां गाइस सैंपसंग अपनी मंगूस को और को परमनेंटली डिच कर दिया है और उसकी जगह वो ARM के ओरीजनल डिजाइन को यूज यह आपको एक octa core processor देखने को मिलेगा जिसमें आपको 2 ARM की A78 core देखने को मिलेंगी 2 ARM की A76 core देखने को मिलेंगी और 2 A55 core देखने को मिलेंगी इसमें आपको Mali P20 GPU भी देखने को मिलेगा और सबसे main बात यह कि यह 5NM की LP टेक्नलोजी पर काम करेगा इस processor की जो सबसे खास बात है वो यह है guys कि इसमें आपको जो ISPN neural engine देखने को मिलेगा वो सारा Google की तरफ से देखने को मिलेगा जो उन्हेंने अभी तक अपने pixel phone में design किया है तो इसका मतलब यह है जो आपको upcoming Samsung के या फिर pixel phone देखने को मिलेगे उनकी आपकी जो picture quality होगी वो बहुत ज़ादा अच्छ होगी आज के time के मुकाबले क्योंकि Google एक ही चीज में perfect है वो है उनकी camera performance और उनकी computational photography जिहां guys आपने notice करा होगे कि pixel 3 में single camera होने की वज़े से भी वो सबसे अच्छा camera phone माना गया है उस साल का और यह सब हो पाया Google के AI algorithm की वज़े से जो वो अपनी computational photography में use करते हैं तो इसी ISPN neural engine को use करके वो Samsung के साथ मिलके custom chipset design कर रहे हैं जो कि वो अपने pixel 5 में use करेंगे and guys यह partnership future में भी चल सकती हैं हो सकता है कि Samsung जो अपने लिए Exynos chipset बनाए अपने phones के लिए उनमें भी Google की help से वही ISP और वही neural engine डाल के दे and इसमें और भी बड़ी बात gamers के लिए आ जाते है क्योंकि Samsung अपने जो 2021 में Exynos 1000 chipset आएगा उसमें Samsung use कर सकता है अपना AMD का Radeon Graphics जो अब तक के सबसे powerful mobile graphics होंगे आप जानते होंगे कि Samsung AMD के साथ पिछले साल partnership कर ली थी अपने processors को लेके and अभी तक उसमें से आपको कुछ भी देखने को नहीं मिला है क्योंकि Samsung इसे बहुत time से prepare कर रहा है अपने आने वाले Exynos 1000 chipset के लिए तो गैज यहीरी amazing new Samsung Exynos processor को लेके and अगर आप इस news को सुनके excited है तो आप इस channel को subscribe कर सकते हैं ताकि future में आपको आने वाली ऐसी और भी update देता रहूं तो गैज मिलते हैं next video में तब तक के लिए thank you